नमस्कार साथियों एरासिंस्तान में आपका इक वार्पून स्वागते हूं अभिननन करता हूं जैसा कि ये वीडियो पले क्या है तो आपको थंदेल पर दिखाय दिया होगा कि जेट दोजार चोईस से रिगार्डिंग अपने एक डोकुमेंट्स की वीडियो आपके लिए अप्रूड करने जा रहा हूं तो आपको सामने दिखाय दे रहोगा डिस्प्ले पर जेट दोजार चोईस रिक्वाइड डोकुमेंट फोर रिपोर्टिंग मतलब अपन इस वीडियो के अंदर ये चर्चा करेंगे कि जो जेट दोजार चोईस में भाग लेने वाले जिन स्टुडेंटों ने कांसलिंग करवाई है उनका नंबर कोलेज में हो गया या फिर उनको कोलेज अलोट हो गई तो उसके बाद में जो रिकोर्टिंग का जब समय आता है उस समय अपने को क्या-क्या डोकुमेंट से ये उसकी बारे में पर संपुम चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर इस सेशन के अंदर सबसे जो में बात अपनी ये रहेगी वो ये है कि जो आपको मैं डोकुमेंट बताने जा रहा हूँ वो डोकुमेंट आपको सभी स्टुडेंटों के पास अवेलेबल होने चाहिए अन्यता आप एडिमिसन से वनचीत रह जाओगे ये वीडियो मैंने पहले यू इसलिए बनाया है ताकि जो स्टुडेंट या फिर जिन स्टुडेंटों के पास अब तक जो मैं डोकुमेंट बताने जा रहा हूँ वो अभी तक है नहीं तो सबसे पहले डोकुमेंट अपने पास रखे सारी डोकुमेंट तैयार करके रखे ठीक है तो सबसे पहले तो मैं सारे स्टुडेंटों को ये कहना चाहता हूँ ये रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज्याद स्यादा दोस्तों के पास शेर करें ताकि इस वीडियो क हर विदार्ती आनंद ले सके और हर विदार्तियों को पता चल सके कि अपने जेट दोजार चोईस को लेकर जो रिपोर्टिंग के टाइम अपने को जो डोकुमेंट चाहिए ठीक है डोकुमेंट चाहिए वो क्या-क्या चाहिए ठीक है अब अपन नेक्स चलते हैं आगे पहला अपना जो डोकुमेंट से रहने वाला है वो अपना डोमीकल सेटिफिगेट ठीक है जैसे बात करें अपना निवास परमान पत्र सबसे पहले तो अपना डोकुमेंट एक यही रहना चाहिए कि जो निवास परमान पत्र होता है वो क्या होता है ठीक है सेकेंड आपको यह तो इमितर पर बना लेना है सबसे पहले तो ठीक है इसके बाद में अगर बात करें एक सेकेंड चाल रखना ठीक है अब नेक्स्ट बात करते अपन पस्टो के अपना निवास पर्मान पत्तर सेकेंड की अगर बात करें तो आपके कास्ट सेटिफिगेट की बात करें तो आपका होता है जाती परमान पत्तर आपको पास जाती परमान पत्र होना चाही है. ठीक है? अगर जाती परमान पत्र नहीं थो आप में बंचित जाओगे बच्चो इसलिए आप सबसे पहले जाती परमान पत्र आपका Cemal Certificate है. इसके बाद में अगर आपका Cum Certificate इस प्रकार शेरेगा यह यह आपको मैंने डाल दिया है, इस प्रकार चाहित का स्सेटिफिगेट रहेगा, इसके बाद में खरे आपकर अपने माईग्रeशन स्सेटिफिगेट का मतलब होता है, जो आपका माईग्रेशन सेटिफिगेट होता है, अपनी स्कूल के अंदर, जहां से अपने स्कूल 12 टक इसको पढ़ाई की है वहाँ पर आपको मिलेगा यह परमान पत्तर यह बताता है कि चातर ने पिछली प्रेक्साइट पास की है और अपनी पढ़ाई जारी रख सकता है मतला कि जो आपका Migration Certificate है यह डिमार्ग से समंदेत होता है तो इसलिए यह परमान करता है यह certificate कि जो यह विदार्ती है तो पिछली जितनी प्रेक्साइट दी है यह जो पढ़ाई की है वो एक स्वस्त या पिर अपने मन से पढ़ा है और बहुत अच्छा पढ़ा है और अपनी आने वाली पढ करें तो आप पर TC, TC बोलखों कि टीसी जयाद अतर बच्यों वोलते है किस दीसी कहां मिलेगी तो TC आपको जहां पर 12 की है आपने वहां पर transfer set of gate होता है GC का मतलब होता है transfer set of gate TC का मतलब यह होता है कि जो transfer set of gate मतलब transfer एक इस्तान से दूसरी इस्तान पर transfer होना मतलब आप 12th pass कियो उसके बाद में अगर आप college बे अडिमीसर लेना है तो आपको TC अनिवार यह होगी इसलिए आपको TC जाकर अपनी स्कूल के अंदर और अपनी टी सी ले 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 ना है इस इस गीवन बाई दे स्कूल आपकी सी जो आपने टी सी को ले लीजिए ठीक है तब इसके बाद में चीदी से बात करते हैं एक तो ट्वल्थ की मारक सीट ठीक है ट्वल्थ की और आपके टैंथ की यह दो मारक सीट होनी यह तो मैन अपनी है, secondary mark seat अभी आपको बताया था, इसके बाद में आपकी जो secondary और senior secondary दोनों, मतलब आपको 12th और 10th की mark seat दोनों अनिवारे हैं, जब जाकर आपका selection, जो admission है, प्रिक्रिया, वो समपन होगी, ठीक है, छैन नमबर की बात करें, अगर जैसे आपके पास जिन कोटा होना आने वारे हैं, अगर आर्मी कोटा नहीं है, तो वह admission से बंचित हो जाएगे, दूसरी बात, आर्मी कोटा जिन विधारतियों के पास है, उनको नमबरों के अंदर छूट मिलेगी, एक अच्छा campus मिलेगा, इसके बाद में है, गेब certificate, गेब certificate की बात करें, तो ज जैसे 2021 में आपने पास के लिए, इसके बाद में आपने बाइस में कुछ नहीं किया, आपका बाइस में सेलेक्शन नहीं हो, उसके बाद में तेज में आपने जब एकजान दी जेट का, आपका admission हो गया, तो आपको गेब certificate बनाने पड़ेगा, क्योंकि 2021 और थेज के बीच म अगर 7-05 के एक साल का difference है, तो आपको गेब certificate बनाने पड़ेगा, अगर आपको 21 में अगर 12 पास की और 12 में आपको college में admission हो गया तो आपको गेब certificate क्या आउशकता नहीं है, अगर जो फंट क्रेस कोर्से हैं, तो उनको गेp certificate बनाने कर आउशकता नहीं है, अगर वो लोंग विकलांग है ठीकल तो उसके पास certificate होना अनिवारे होता है इसके बाद में date of birth certificate date of birth certificate की बात करें तो आपका जैसे आधार काड की बात की जनम पर्मान पत्तर आपका यह पता होना चाहिए डेट व बिर्थ सैटिभीट कर मतलब लए स्वर्यम्प पर्मान पत्र कि हम हैं नहीं से कि आप के इंकम certificate की बात करते हैं तो income certificate जो होता है उपनी माता-पिता कितने कमा लेते हैं साल पर का इसमें पूछा जाता है कि income certificate तो आपको जो income certificate है वो आपको इमित्तर पर बनवाना पड़ेगा ठीक है और उसमें दो से धाय लाक की income आपको note करने पड़ेगी ठीक है दो से डाय लाक की income आप एड कर देना इसके लाव को कुछ नहीं करना ठीक है इसके बाद में है आधार कार्ड ठीक है आपको एक आधार कार्ड अनिवारे है पहले से त्यार रखना ठीक है उसके पाद में चार password photo size आपको 4 इतनी चार password photo site चाहिए और password जो photo size है वो वही ले जो विदारती जब application forum जब आपने जेट का forum फिल किया था उसमें जो आपने photo लगाई थी रखे वो बहुत best रहे baba 16 गई ठीक है इसके बाद में जब पर्स राउंड होता है, सेकंड राउंड आता है, जब थर्ड राउंड आता है, उसमें आपको जब कोलेज मिलती है, कि यहाँ पर आपको कोलेज मिली है, नोसर मिली है आपको या आपको नोगावाल मिली है, जोबनेर मिली है, विकानेर मिली है, जोधपुर मि इसके बाद में अगर admit card की बात करें, जब आपका admit card आयता कि हमारा sir यहाँ पर center आया है, examination center, बोले तो admit card, आपको admit card लेना है, इसके बाद में जब आप result निकाल लेते हैं, उस समय आपके आयता है, score card, क्या आयता, score card, result का जो score card आयता, वो निकालना आपको, ठीक है, यह निकाल कर त्यार रखना, इसके बाद में character certificate, चरीतर परमान पतर, आपको यह भी रखना है, क्या रखना है, चरीतर परमान पतर, ठीक है, यह इतनी document है, वो आपको 20 से 22 document आपको मैं बता दिया हूँ, तो को त्यार रखना, इसके बाद में application forum और आता है, application forum, application forum को भी आप त्यार रखना ठीक है, जब तक application forum नहीं बन पाएगा, तो आप पे कुछ नहीं कर पाऊगे, application forum आधार काड हो गया, ठीक है, जीतनी भी आपको मैं डोकुमेंट बताए है, वो उन document को आप त्यार रखना, इसके बाद में आपको, मैं एक बात और बता दूँ, कि आपकी जो पांच टोक उनिरसीटिया है, उनकी बात करें, तो आपको एक description box में एक link दूँगा, उसमें जाकर आप चेक आउट कर सकते हैं, कौन कौन सी जो आपकी है, पांच उनिरसीटिया है, ठीक है, इसके बाद म इसमें ऐसे लिखा होगा कि first round की cutoff कितनी जाएगी, तो आप वीडियो जाकर check out कर लेना, ठीक है, ठेंक यू, ऐसे वीडियो देखने के लिए आप चैनल को subscribe करें, इस वीडियो को जादा से जादा दोस्तों के पास share करें, ताकि आने वाली हर notification आपको तुरंत मिल सकें, ठी कि हर student को share करेंगे, तो आपको या फिर आने वाले अपने जो दोस्त आपके, उनको सभी को फायदा मिल सकें इस session का, ठीक है, तो इस session को आपन यह swap करते हैं, जय हिद, जय बार्थ, ठीक तू.